हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारी आज की नई वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे जो samsung का सबसे सस्ता फ़ोन। जी हाँ दोस्तों, samsung ने एक सबसे बजट में आने वाला smartphone Launched कर दिया है। और तो और क्या आपको पता है दोस्तों, ट्रू कॉलर की तरफ से भी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। तो ट्रू कॉलर ने इस बार गवर्नमेंट के साथ मिला के गवर्नमेंट सर्विसेज डिजिटल करके कुछ नई टेक्नोलॉजी लॉन्च की है। तो इसके बारे में जानकारी जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक भी कर देना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आइए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम ट्रू कॉलर के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ट्रू कॉलर की तरफ से एक बहुत ही बड़ी खबर आ रही है। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि जो ट्रू कॉलर उसने सभी गवर्नमेंट के साथ, जी हाँ दोस्तों, यानी कि सभी जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स वगैरह है सभी के साथ, गवर्नमेंट ऑफिसर्स वगैरह जो भी उनके हेड वगैरह होते हैं सभी के साथ हाथ मिला के, यानी कि उनके अनुसार कॉपरेशन या आप कह सकते हो एक तरह की पार्टनरशिप करके गवर्नमेंट डिजिटल करके एक नया ऐप लॉन्च किया। ऐप ऐप तो नहीं कह सकते, जो उनका ट्रू कॉलर ऐप है उसमें एक नया इन्होंने फीचर ऐड कर दिया है। तो दोस्तों जब भी आपको जब गवर्नमेंट की तरफ से फ़ोन आएगा, जी हाँ दोस्तों, यानी कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स यानी कि गवर्नमेंट ऑफिसर, कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर की तरफ से अगर आपको फ़ोन आता है तो आपको वहाँ पे ग्रीन कलर का आइकन ऐसे आपको शो होगा जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। तो दोस्तों अगर आपको ये ना दिखा तो आपको मतलब वो स्कैम है, यानी कि वो कोई और फ़ोन कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, ये था हमारे ट्रू कॉलर का अपडेट। तो चलिए दोस्तों अब हम बढ़ते हैं हमारे अपने अगले अपडेट की तरफ, यानी कि हमारा जो अगला अपडेट है, यानी कि हमारा जो अगला फैक्ट है वो है samsung की तरफ से। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, samsung ने अपना एक बजट smartphone निकाल दिया है। आइए दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं हम उसका नाम वगैरह क्या है और तो और उसकी कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह जो भी सामने ही है आपको वो सारी बता देता हूँ। तो दोस्तों जो उसका नाम है, यानी कि जो samsung का budget phone निकल के आया है उसका नाम है Samsung M04. तो जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, Samsung M04 करके इन्होंने एक नया smartphone निकाला है जिसकी की जो स्टोरेज वगैरह बताई जा रही है वो एट वन ट्वेंटी एट तक बताई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, ये अप टू करके लिखा गया है। तो ये जो फ़ोन है आपको ये प्रोवाइड होगा नौ हज़ार में। जी हाँ दोस्तों, यानी कि नौ हज़ार के करीब आपको ये प्रोवाइड होगा। तो नौ हज़ार में तो samsung आपको एट वन ट्वेंटी एट तो नहीं देगा, तो, तो भी तो इसमें जो लिखा है, अभी जो लिखा है अप टू करके लिखा है इन्होंने भी, अप टू एट वन ट्वेंटी एट तक आपको इसमें मेमोरी वगैरह आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आपको ये बजट smartphone वगैरह कैसा लगा, और अगर आपको भी ये पसंद है तो आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आप भी इसको लेना चाहते हैं नहीं। तो दोस्तों वैसे तो ये सिंपल सा लग रहा है देखने में, लेकिन ये फिर भी एक बजट smartphone है, जैसे कि मैंने आपको बताया अंडर टेन थाउजेंड में आपको ये देखने को मिलेगा। और तो और इसमें आपको दो साल का ईयरली अपडेट भी मिलेगा, यानी कि दो साल तक आपको ये अपडेटेड फ़ोन मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में, उतनी देर के लिए tata bye bye and see you soon.